Hello guys, welcome back to my new video. Guys, हमारे पास question है, the salary of A, B and C are in the ratio of 1 ratio, 3 ratio, 4. If the salaries are increased by 5%, 10% and 15% respectively, then increased salaries will be in the ratio. यानि कि A, B, C की salary का ratio है, एक ratio 3, ratio 4 है, अगर उनकी salary 5%, यानि A की अगर 5%, B की 10%, C की 15% अगर बढ़ती है, तो उनकी बड़ी हुई salary का ratio क्या होगा, चार आप संदिएके, तो इसके लिए हम लोग माल लेंगे, A की जो salary है, वो माल लेंगे 100 है, और B की salary कितनी में जाएगी, तो यहाँ से, तो यह की जब increased salary कितनी आएगी, increased salary, इसको लोग लिखेंगे, A plus, increased salary किया है, 100% plus 5%, 5% of 100, यह value आएगी, 105, उसके बाद, B की जो salary है, बो ratio क्या है, 3 ratio, यानि कि B की value आएगी, 300 होगी, और B, positive, यानि कि B की बड़ी salary, 300 plus, इसका 10% of 300, यह value आएगी, 330, उसके बाद, C की जो salary होगी, चार ratio में है, तो यह 400 हो जाएगी, और C की बड़ी salary, यानि कि C positive, यह आएगी, 400 plus, 15% of 400, यहान से जो salary होगी, यह value आएगी, 460, तो इसका ratio अगर पूछा जाए, यानि कि, A positive, ratio, B positive, ratio, C positive, पॉच्टिव ने इसले लिया, इनकी increase साल लिया, तो इनका ratio इस तरीके जमने डिनोट किया है, तो यहान से एगर दिखा जाए, A positive की value, 105, उसके बाद, 330, उसके बाद, 460, यह value, अब यहान से अगर इसको solve करेंगे, तो यहान से value आएगी, 21, ratio, 64, ratio, 92, तो अगर option देखा जाए, यहां पर, option नमबर हमारा बनेगा, 21, 64, और 92, option no. B